हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बातचीत करेंगे भाषा एवं भाषा विज्ञान के संदर्भ में प्रमुख कथन जो कि भाषाविदों द्वारा दिए गए हैं, प्रायः परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं, चाहे वो प्रवक्ता का एग्जाम हो, असिस्टेंट प्रोफेसर या फिर UGCNTANET की परीक्षा में कई बार इन भाषाविदों की परिभाषाओं को पूछ दिया जाता है। तो जो भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट परिभाषाएं हैं उन पर हम आज चर्चा करेंगे। अगर पहले चर्चा पहले परिभाषा पर चर्चा करें तो है व्यक्तावाची वर्णा येषा त इमे व्यक्तवाच, अर्थात जो वाणी वर्णों में व्यक्त हो उसे भाषा कहते हैं। ये परिभाषा दिया पतंजलि ने। तो ध्यान रखिए, जो वाणी वर्णों में व्यक्त हो उसे भाषा कहते हैं। हो सकता है कि इतना दूर इसका केवल हिंदी अनुवाद ही पूछ लिया जाए। ये परिभाषा दिया है पतंजलि ने। अगली परिभाषा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचार दूसरों पर भली भांति प्रकट कर सकता है और दूसरों के विचार आप स्पष्टतया समझ सकते हैं। ये कामता प्रसाद गुरु हिंदी व्याकरण नामक पुस्तक से इस परिभाषा को लिया गया है और प्रायः ये परिभाषा परीक्षाओं में खूब पूछी जाती रही है, तो खासतौर से इसको आपको ध्यान में रखना है। अगली परिभाषा के बारे में चर्चा करें, मनुष्य और मनुष्य के बीच वस्तुओं के विषय में अपनी इच्छा और मति का आदान प्रदान करने के लिए व्यक्त ध्वनि संकेतों का जो व्यवहार होता है उसे भाषा कहते हैं। ये परिभाषा दिया डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने। मनुष्य और मनुष्य के बीच वस्तुओं के विषय में अपनी इच्छा और मति का आदान प्रदान करने के लिए व्यक्त ध्वनि संकेतों का जो व्यवहार होता है उसे भाषा कहते हैं। तो श्याम सुंदर दास की परिभाषा में आपको इच्छा और मति ध्यान में रखना है और ध्वनि संकेत। कई बार क्या होता है कि एक ही तरह की परिभाषा विद्वानों की मिलती जुलती रहती हैं तो फिर कन्फ्यूजन क्रिएट होने लगता है। अगली परिभाषा है, भाषा मनुष्यों की उस चेष्टा या व्यापार को कहते हैं जिससे मनुष्य अपने उच्चारणोपयोगी शरीरावयवों से उच्चारण किए गए वर्णात्मक या व्यक्त शब्दों द्वारा अपने विचारों को प्रकट करते हैं। ये परिभाषा दी है डॉक्टर मंगलदेव शास्त्री ने। ठीक है, तो अब इसमें आपको ध्यान में रखना है, भाषा मनुष्यों की उस चेष्टा या व्यापार को कहते हैं जिसे मनुष्य अपने उच्चारणोपयोगी शरीरावयवों से उच्चारण किए गए वर्णात्मक या व्यक्त शब्दों द्वारा अपने विचारों को प्रकट करते हैं, उसे भाषा कहते हैं। ये परिभाषा दी डॉक्टर मंगलदेव शास्त्री ने।
अगली जो परिभाषा है काफ़ी इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से, कई बार इस परिभाषा को पूछा जा चुका है। बाबूराम सक्सेना ने bhasha ki paribhasha देते हुए लिखा है कि जिन ध्वनि चिन्हों द्वारा मनुष्य परस्पर विचार विनिमय करता है उनको समष्टि रूप से भाषा कहते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट परिभाषा है, प्राय परीक्षाओं में पूछी पूछी जाती है। जिन ध्वनि चिन्हों द्वारा मनुष्य परस्पर विचार विनिमय करता है उस उनको समष्टि रूप से भाषा कहते हैं। ये परिभाषा दिया बाबूराम सक्सेना ने। अगली परिभाषा है सुकुमार सेन द्वारा दी गई परिभाषा है कि अर्थवान कंठोद्गीर्ण ध्वनि समष्टि ही भाषा है। अर्थवान कंठोद्गीर्ण ध्वनि समष्टि ही भाषा है, सुकुमार सेन द्वारा ये परिभाषा दी गई है। अगली परिभाषा है भाषा निश्चित प्रयत्न के फलस्वरूप मनुष्य के मुख से निःसृत वह सार्थक ध्वनि समष्टि है जिसका विश्लेषण और अध्ययन हो सके। ये परिभाषा दिया है डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने। तो इसमें ध्यान में रखने की जरूरत है, ये भी परिभाषा खूब पूछी जाती है। भाषा निश्चित प्रयत्न के फलस्वरूप मनुष्य के मुख से निःसृत वह सार्थक ध्वनि समष्टि है जिसका विश्लेषण और अध्ययन हो सके। तो इतना दूर ध्यान में रखिए, मुख से निःसृत वह सार्थक ध्वनि जिसका कि विश्लेषण और अध्ययन हो सके उसे भाषा कहा जा सकता है। ये भोलानाथ तिवारी का मानना है। अगली परिभाषा है भाषा यादृच्छ यादृच्छिक रूढ़ उच्चारित संकेत की वह प्रणाली है जिसके माध्यम से मनुष्य परस्पर विचार विनिमय, सहयोग अथवा भावाभिव्यक्ति करते हैं। आचार्य देवेंद्रनाथ शर्मा द्वारा दी गई परिभाषा है। तो आप देख रहे हैं कि देवेंद्रनाथ शर्मा और बाबूराम सक्सेना, इन दोनों की परिभाषाओं में कुछ कुछ समानता दिख रही है, लेकिन देवेंद्रनाथ शर्मा ने दो तीन चीज़ों को इसमें जोड़ा है। भाषा यादृच्छिक रूढ़ उच्चारित संकेत की वह प्रणाली है जिसके माध्यम से मनुष्य अपना विचार विनिमय करता है अथवा भावाभिव्यक्ति करते हैं। इस शब्द को आपको ध्यान में रखना है ताकि परीक्षा में अगर ये परिभाषा आ जाए तो आपको बाबूराम सक्सेना और देवेंद्रनाथ शर्मा में कन्फ्यूजन न हो। ठीक है, अगली परिभाषा है पांडुरंग दामोदर गुणे द्वारा है। ध्वन्यात्मक शब्दों द्वारा हृदयगत भावों तथा विचारों का प्रकटीकरण ही भाषा है। तो ये एक वाक्य की ये परिभाषा है कि ध्वन्यात्मक शब्दों द्वारा हृदयगत भावों द्वारा भावों तथा विचारों का प्रकटीकरण ही भाषा है, डॉक्टर पांडुरंग दामोदर गुणे के अनुसार।
अगली जो परिभाषा है भाषा को ध्यान में रखते हुए हरदेव बाहरी का मानना है कि भाषा मात्र शब्दों का समूह नहीं। देखिए, एक ही वाक्य पूछा जा सकता है कि किसका कथन है। भाषा मात्र शब्दों का समूह नहीं, इसकी एक निश्चित व्यवस्था होती है। इसमें व्यवस्थित रूप से शब्द इस प्रकार संयुक्त होते हैं कि अर्थ स्वतः ही निकलता है। इस प्रकार भाषा सामाजिक व्यवहार की भी वस्तु है। ये मानना है डॉक्टर हरदेव बाहरे की। अगली जो परिभाषा है ये कई बार परीक्षाओं में पूछी जा चुकी है और ये किसी भाषाविद नहीं बल्कि कवि द्वारा दी गई परिभाषा है कि भाषा संसार का नादमय चित्र है, ध्वनिमय स्वरूप है। ये सुमित्रा नंदन पंत का मानना है। तो कई बार ये वनडे एग्जाम्स में परीक्षा परिभाषा पूछी जा चुकी है। तो आज के कलेक्शन में हमने भाषा के संदर्भ में विभिन्न विद्वानों के कथनों को शामिल किया था। उम्मीद है कि आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में अगर इनमें से परिभाषा आती है तो आपके शत प्रतिशत सवाल सही हो जाएंगे। तो उम्मीद है कि ये लेक्चर आपका पसंद आया होगा। कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए। मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।